मैं पहुचा हूँ पठियाला और पठियाला के दर्जी बाजार में एक दर्जी के यहां मुझे दिखी है यह खुबसूरत पेंटिंग हैं? दर्जी के यहां पेंटिंग? दैर जिसने भी एक अलाकारी दिखाई है बड़ी कमाल की कलरिंग और शेडिंग का तो जाब नहीं एक दम रियलिस्टिक आर्ट लग रही है लेकिन दावर मुझाई यह कलाकारी पेंट बरश और कलर से नहीं बलकि सुइंग मशीन से की गई है और इस अदबुद आर्ट को बनाने वाले अदबुद बंदे हैं अरुन बजार और यह है वर्ल्ड्स ओनली सुइंग मशीन आर्टिस्ट मेरे फादर टेलर के और वो स्टीचिंग का काम करते थे मेरे को भी उन्होंने का कि तुम भी मेरे साथ दुकान में आओ और काम करो मेरे को टेलर में कोई इंटर्स नहीं था मेरे कोई मरोडरी का शौंग था बनाते मेरे मन में यह आता था कि मैं कुछ हटके करूँ अपने सुइंग मशीन और क्रेटिव माइन से अरुन जी ने ऐसा हटके किया कि देखने वालों को मिला जोरदार जटका वो सुइंग मशीन से मास्टर पीज बनाने लगए मतलब ऐसा कोई सोच भी कैसे सकता है यार बताएं ना रुन जी आपको ये आइडिया आया कहां से मेरे को गुर्णानग देव जी का खाब आया कि मैं खाब में उनकिया पोर्टेट बना रहा हूं सिलाई मिशीन से जब मैं उसको बनाता बनाता जब मैं उठा मैंने का ये पोसिबल है ये सिलाई मिशीन से पोर्टेट बन सकता है तो मैंने उसको सोचा कि कोशिश क्यों न की जाए मेरे सामने गुरु नानक दिव जी का एक फोटो लगा हुआ था वो मैंने फोटो उतारा उसका ट्रेस बनाया और उसको कपड़े के उपर शापके बनाने लग गया वन वीक लगा और वो फिचर मैंने बना के फियार कर दी ओ एम जी एक सपने को पहले अटेम्ट में ही क्या कमाल की रियालिटी दी है रुन जी ने और ऐसे यूनिक मास्चरपीस को बनाने में कठिनाईयां भी उतनी ही जागा होती है कोई बना पेंटिंग करता है तो ब्रशों के साथ उसका शेड मिला देता है जब हम थ्रेड कोई चेंज करते हैं लाइट ग्रे डार्क ग्रे उससे डार्क उससे डार्क जब इसको चलाते हैं तो ये एक के उपर एक आजाता है वो उसके अंदर नहीं जाता उसको डिटेलिंग में देने के लिए मेरे को काफी टाइम लगा इस सुइंग मशीन के जादूगर ने और भी बेमिसाल मास्टर पीसे बनाए है जैसे भगवान शरी कृष्ण का ये माइंड ब्लोइंग मास्टर पीस ये दुनिया में इस सिलाई मशीन से बनी सबसे लंबी धागे की तस्वीर है जो पुरे तीन साल में पूरी हुई है और इस मास्टर पीस के पाँच वर्ल्ड रिकॉर्ड्स है आईए सुनते ही कि इनके हुनर के बारे में इनकी वाइफ का क्या कहना है दोस्तों अगर आप कुछ करने की ठान लेना तो वाकई आपको कोई भी नहीं रोप सकता अरुन जी की दर्दी से आठेस्स बनने की एक कहानी इस बात का जीता जाता सबूत है जिन्होंने ऐसे बेमिसाल मास्टर पीस बनाए हैं जिन्हें देखकर हर दिल ये कहता है कि OMG ये मेरा इंदिया OMG ये मेरा इंदिया झाल मेरा झाल जिल झाल